स्वागत है आप लोग को mamta mithilanchal में। आज हम बनाएँगे कचू पत्ता का सब्ज़ी। तो आइए बनाते हैं और देखते हैं क्या क्या चाहिए उसके लिए। यहाँ पे मैंने कचू का जो पत्ता आता है मार्केट में वो मैंने ले लिया है और इन सबको मैंने अच्छे से धो के जो है रख लिया है दो तीन पानी से। और यहाँ पे हमने रख लिया है कटोरी, इसमें हम डाल देंगे बेसन, क्योंकि बेसन का हमें घोल बनाना है। बेसन जो हम चार से पाँच चम्मच लेंगे, क्योंकि बेसन मुझे थोड़ा सा ज़्यादा घोल बनाना है उसके लिए। इसमें हम डाल देंगे अब अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो ऑप्शनल है, आप लोग जो है इसको छोड़ भी सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी, मिर्चा, ये समय थोड़ा थोड़ा दे रही हूँ, नमक आधा चम्मच, धनिया आधा चम्मच। अब इन सबको हम पानी डाल के जो है एक पतला सा पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि हमें रोल बनाना है तो रोल में तो हमें ज़्यादा ना मोटा ना ज़्यादा पतला चाहिए, तो उसके लिए हम जो हल्का हल्का पानी डाल के इसको घोल बना लेंगे। ये बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, किचन का जो ये स्लैब रहता है इसके ऊपर हम थोड़ा सा बेसन फैला देंगे, क्योंकि हमें रोल बनाने के लिए थोड़ा सा बड़ा स्पेस चाहिए, तो हम किचन का स्लैब पे ही जो है बनाएँगे। और इस तरह से हम इसको दबाते जाएँगे। अगर हम नहीं दबाएँगे तो हमारा रोल जो है फट जाएगा बनने टाइम में, तो इसलिए मोटा जो डंठल है उन सबको हल्का सा दबा देना है। जो भी आपके पास लोहा का सामान हो या कूटने वाला कुछ भी हो, उससे हल्का से इसको दबा देना है और बेसन लगाते जाना है। जितना मोटा आप लोग रोल बनाएंगे या जितना जैसा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप लोग अपना बना सकते हैं। और बेसन लगाएंगे उसके ऊपर। अब इसके ऊपर हम जो एक ही जगह पे साइड में रखेंगे इस तरह से ये पत्ता, और इसको भी थोड़ा सा कूट देंगे इस तरह से। तो एक साइड में यहाँ पे खूब सारा पत्ता को पहले हम जमा कर लेंगे। जितना बड़ा और जितना मोटा आप लोग रोल बनाना चाहते हैं उस हिसाब से। इसको हम अंदर की तरफ दबा दबा के एकदम टाइट से हम एक रोल बना लेंगे। बस ध्यान रखना है कि वो खुले नहीं अंदर से, एकदम टाइट हमें दबा दबा के बनाना है। और ये रोल हमारा बन चुका है। कई लोग क्या करते हैं, अगर नहीं बना पाते हैं तो धागा लपेट देते हैं और ये ऐसे भी नहीं खुलेगा। और दोनों साइड से जो है हम कट करके हटा देंगे और इसको हम दूसरा जब रोल बनाएंगे उसमें हम यूज़ कर लेंगे। और इस तरह से बेसन लगा दें ताकि ये खुलेगा नहीं। और इसको साइड में रख देंगे। और इसी तरह से हम सारा रोल बना लिए हैं। और यहाँ पे एक पतीला में पानी गर्म करने के लिए रख दिए हैं। और इस तरह का छन्नी तो सभी घर में रहता है, इसमें हम इसको बॉईल करेंगे। और इसमें हम डाल देंगे रोल और इसको ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट तक इसको हमें जो है बॉईल करना है। और 10 मिनट हो चुका है, देखिए ये सॉफ्ट हो गया है। इसको हम थोड़ा आराम से निकाल के रख देंगे प्लेट में ताकि ठंडा हो जाए।
और ये ठंडा हो रहा है, तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने डाला है सूखी लाल मिर्च दो, टमाटर दो दो प्याज और थोड़ा सा मैंने सरसों डाला है, पीला सरसों है ये। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमारा बन गया है, देख लीजिए। अब हम क्या करेंगे, जो रोल ठंडा हो गया उसको हम पीस पीस में काट लेते हैं, क्योंकि इसको हम फ्राई करेंगे। और ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत टेस्टी बनता है। इसको बिना कांटा का मछली भी बोला गया है, क्योंकि वैसे ही हम लोग बनाते हैं, जैसे हम लोग मछली बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनाना पड़ता है इसे। और ये हमने काट लिया है। कढ़ाई हमारा गर्म है, इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल, क्योंकि हमने जो पकौड़ा है उसको छानेंगे, काट के रखा हुआ है। ये घोल वही है जो मैंने यूज़ किया है, उसी में मैंने पानी डाल के पतला सा पेस्ट बना लिया और उसी में इसको हम डुबो डुबो कर फ्राई कर लेंगे। सारा पकौड़ा हम इसी में जो है फ्राई करेंगे। इसमें ज़्यादा तेल नहीं यूज़ होता है, क्योंकि हमने जो बॉयल कर दिया है रोल को, तो इसमें तेल आपको देखिएगा कि ज़्यादा नहीं लगेगा। इसको आराम से पलट के जो है हम फ्राई करके निकाल लेंगे। और ये हो चुका है तो मैं इसको साइड में रख लेती हूँ निकाल के। और इसी तेल में हम डाल देंगे मसाला। तो मसाला मैंने डाला है धनिया, हल्दी और नमक स्वाद अनुसार, और इन सबको हम मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का जो मैंने पेस्ट बनाया था वो हम थोड़ा सा इसमें ऐड कर देंगे। तेल हमारा गर्म है तो अब हम जो है उसमें डाल देंगे पाँच फ़ोरन। पाँच फ़ोरन से जो है फ्लेवर ग्रेवी का बहुत अच्छा आता है, तो पाँच फ़ोरन ज़रूर डालें। इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता और ये मसाला जो है वो हम डाल देंगे और इसको भूनेंगे हम। मसाला को जो है दस मिनट तक हम भूनेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से भून जाए। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। जो हमने कटोरी मसाला रखा था उसमें थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था, तो मैंने उसमें पानी डाल के इसमें डाल दिया है। इसमें मैंने अभी ऐड किया है कसूरी मेथी। और ये देखिए मसाला हमारा भुन चुका है, किनारे से देखिए तेल भी निकल गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे पानी। ग्रेवी जो है थोड़ा सा हम लोग पतला रखेंगे, नहीं तो क्या होगा जब हमारा कच्चू पत्ता हम इसमें डालेंगे और जब वो ठंडा होगा तो वो सोख लेता है, गाढ़ा हो जाता है। थोड़ा सा पतला रखेंगे ग्रेवी। और इसमें हम ऐड कर देंगे गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे पकौड़ा जो मैंने फ्राई करके रखा हुआ है वो। और इसको हम जो है ढक के दस मिनट के लिए पकाएंगे।
और पाँच मिनट के बाद देखेंगे इसमें उबाल आ चुका है तो इसमें हम डाल देंगे नींबू। नींबू देना बहुत ज़रूरी है खटाई के लिए। और हमारा सब्ज़ी बन के रेडी है। तो आप लोग को हमारा ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।